Hello everyone, welcome back to my channel Mama Baby. Hope you all are doing good. आज मैं आप लोगों को कोरोना वायरस के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट मैसेज दूंगी। सबसे पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। और अगर पूरी वीडियो देखने के बाद आप लोगों को ये वीडियो अच्छी और इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो जल्दी से शुरू करते हैं वीडियो। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इंडिया में कोरोना ने 2019 में एंट्री की थी, बट उस टाइम एक अच्छी बात थी कि कोरोना बच्चों को और एनिमल्स को नहीं हो रहा था। हालांकि वो पूरा ईयर हमारे लिए डर में ही बीता, काफ़ी ज़्यादा डेथ भी हुई और काफ़ी पेंडेमिक सिचुएशन रही। लोगों ने घर पर रहकर ही टाइम बिताया, काफ़ी जगह कर्फ्यू लग गया था, काफ़ी जगह लॉकडाउन हो गया था, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो गई थी लोगों को सर्वाइव करने में, कई लोगों की प्राइवेट जॉब तक छूट गई थी और बहुत ज़्यादा लोगों को इसने इफ़ेक्ट किया था। तो ये पेंडेमिक सिचुएशन 2019 में पूरे ईयर हम लोगों ने झेली। उसके बाद हमें यही उम्मीद रही कि 2020 में ये सिचुएशन किसी तरह से हैंडल हो जाएगी, तब तक वैक्सीन आ जाएगी। और हुआ कुछ ऐसा कि 2019 के एंड दिसंबर तक ये सिचुएशन कुछ हद तक कंट्रोल आने लगी। ड्यू टू आप कहें लॉकडाउन या ड्यू टू कर्फ्यू सिचुएशन काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो गई थी और दिसंबर एंड तक ये सिचुएशन कंट्रोल में आ गई थी। जैन फेब काफ़ी अच्छे तरीके से बीते, पर मार्च एंड तक या अप्रैल स्टार्टिंग में इसकी सेकेंड वेव आ गई, जो कि इससे भी कई ज़्यादा डेंजरस है। सेकेंड वेव बच्चों को भी काफ़ी हद तक इफ़ेक्ट कर रही है और ज़्यादातर केस जो सामने आए हैं उसमें बच्चों के केस ही हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आपको प्रिकॉशन रखने हैं कि आपके बच्चों को कोरोना ना हो, क्योंकि बच्चों को कोरोना होना काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल रहता है। हालांकि बच्चों में इसके जो सीवियर केसेस के चांसेस है वो काफ़ी कम रहते हैं, बट इसके बावजूद बच्चों के लिए कोरोना हम इसीलिए डेंजरस मानते हैं क्योंकि बच्चे हमें प्रॉब्लम्स नहीं बता पाते हैं। अगर बच्चों के कुछ सिम्टम्स हम देख लेते हैं तो हमें पता चलता है कि हाँ बच्चों को कोरोना हुआ है या हमें इसे डॉक्टर के पास विज़िट कराना चाहिए। बट अगर बच्चा नहीं बता पा रहा है और उसे इंटरनल कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हो रही हैं, जैसे कि इन्फेंट हो गए या फिर कुछ एक दो साल के बच्चे हो गए, वो नहीं बता पाते हैं कि उन्हें कोरोना हुआ है, तो उस समय पे बच्चों के लिए काफ़ी डेंजरस हो जाता है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि हमें क्या-क्या बातें ध्यान में रखनी है ताकि हमारे बच्चों को ये वायरस इफ़ेक्ट ना करे। फर्स्ट, बच्चों को हमें ज़्यादा से ज़्यादा घर पर ही रखना है। हमें कोशिश करनी है कि हम बच्चों को बाहर बिल्कुल ना निकालें। मतलब अगर कुछ बहुत ज़रूरी नहीं है, जैसे बच्चों को हमें वैक्सीनेशन के लिए लेके जाना है जो कि उनके रेगुलर वैक्सीन होती हैं, उसके लिए हमें लेके जाना है तो ही हम बच्चों को बाहर निकालें, अदरवाइज़ हम कोशिश करें कि हम बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा घर पर ही रखें। अगर बच्चा अभी बहुत छोटा है, इन्फेंट है, तो बच्चा माँ के ही कांटेक्ट में रहे और फैमिली के अदर मेंबर से दूर रहे, क्योंकि फैमिली के अदर मेंबर्स किसी ना किसी रीज़न से बाहर जाते हैं। जैसे कि कुछ लोग वर्किंग है तो वर्क करते हैं, या फिर कुछ एजेड लोग हैं जिनको बहुत जल्दी ये वायरस इफ़ेक्ट कर सकता है, तो वो बच्चे से एक रिस्पेक्टेड डिस्टेंस में रहे ताकि उनसे ये बच्चे को होने के चांसेस ना रहें। हमें इस समय बहुत ज़रूरत है अपने इमोशंस को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करने की। फिर भी अगर आपको लगता है आपको इन्फेंट के पास जाना है तो कोशिश करें कि जितना टाइम आप इन्फेंट के साथ बिता रहे हैं पूरा टाइम मास्क पहनकर ही रखें। और माँ के लिए ध्यान देने वाली बात यह है कि माँ कोशिश करे कि वो घर पर ही रहे और बच्चे के साथ ही रहे, क्योंकि वो बच्चे का ध्यान रख रही है तो वो बाहर की चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा अवॉइड करें। इसके अलावा अगर आपका बच्चा स्कूल जाने वाला है, हालांकि अभी स्कूल और कॉलेजेस बंद हैं, तो आप बच्चे को मास्क पहना कर भेज सकते हैं, पर ध्यान रहे अगर आपका बच्चा लेस देन थ्री इयर्स है तो आप उसे मास्क बिल्कुल ना पहनाएं, क्योंकि थ्री इयर्स से लेस बच्चों के लिए मास्क बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। इवन अगर हम वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग जाएं तो फाइव ईयर्स से कम एज के बच्चों को मास्क पहनाना ही नहीं चाहिए। बच्चों को ब्रीथिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकती है और बच्चा हमें बता भी नहीं पाएगा, तो ये बच्चे के लिए हार्मफुल हो सकता है। तो आप अगर आपका बच्चा एक या दो साल का है तो उसे मास्क ना पहनाएं, कोशिश करें कि बच्चा घर पर ही रहे। अगर ऑब्वियसली ईयर्स या उससे बड़ा ही बच्चा स्कूल जाएगा तो तब आप मास्क का इस्तेमाल करा सकते हैं, बट मेक श्योर आप बच्चे को स्पेशल इंस्ट्रक्शन के साथ भेजें कि अगर बच्चे को सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है तो वो मास्क को थोड़ा हटा सकते हैं फॉर अ टाइम बीइंग। और अभी कोई आसार है नहीं वैसे स्कूल कॉलेज के, अगर खुलते हैं और उस समय कोरोना रहता है तो बच्चा ये चीज़ ज़रूर ध्यान में रखे। इसके अलावा बच्चों को हेल्दी फूड दीजिए, बच्चों के खाने में ग्रीन वेजिटेबल्स ज़रूर ऐड कीजिए, बच्चों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं green vegetables, source of iron है और इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं। इसके अलावा सिट्रस वाले फ्रूट्स हो गए, जैसे मौसमी हो गया, संतरा हो गया, पाइनएप्पल हो गया, ये ज़रूर आप बच्चे के खाने में ऐड कीजिए। और बच्चे को लेमन ज़रूर दीजिए, किसी भी फॉर्म में दीजिए, सैलेड के ऊपर स्क्वीज़ करके दे दीजिए, या फिर आप बच्चे को लेमन वाटर दे दीजिए अगर पीता है तो। आप बच्चे को अगर सिक्स मंथ से बड़ा है तो किसी भी फॉर्म में आप बच्चे को सिट्रस फ्रूट्स ज़रूर दीजिए। बच्चे को हेल्दी खाना खिलाइए, जो भी सीजनल वेजिटेबल्स हैं वो खिलाइए। जितना बच्चा हेल्दी फूड खाएगा बच्चे की इम्यूनिटी बूस्ट होगी, और इम्यूनिटी बूस्ट होगी तो ये वायरस बच्चे को जल्दी से इफेक्ट नहीं करेगा। इस टाइम पे बाहर के खाने को ज़्यादा से ज़्यादा अवॉइड कीजिए, सिर्फ बच्चे ही नहीं बड़े भी बाहर का खाना बिल्कुल ना लें, इवन बाहर की चीज़ों को ही अवॉइड कीजिए। अगर रेगुलर बेसिस की कोई चीज़ें जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है घर के लिए वही लेने जाइए और सिर्फ एक बंदा ही वो लेने जाए, ताकि सबका बाहर जो आना जाना है ज़्यादा ना हो, क्योंकि जितना ये बाहर आना जाना आपका रहेगा उतना ज़्यादा ये वायरस आपके संपर्क में आएगा, क्योंकि जो सेकेंड वेव है वायरस की वो हवा में पाई जा रही है। फॉर एग्जांपल अगर मुझे कोरोना वायरस और मैंने स्नीज़ किया है तो वो वायरस हवा में चला जाएगा इस रूम के अंदर, और अगर इस रूम में अगले 10 मिनट बाद, 5 मिनट बाद या आधे घंटे बाद भी कोई एंटर करता है तो उतने टाइम तक ये वायरस हवा में रहता है और उस बंदे के इफेक्ट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं।
इसीलिए कोशिश करिए कि आप बाहर एक ही बंदा जाए और कम से कम जाए, और जब भी आप बाहर जा रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा सैनिटाइज़र का यूज़ कीजिए। सैनिटाइज़र बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप बाहर जा रहे हैं तो ये एक तरह से आपकी मजबूरी बन जाता है। जैसे किसी डोर के हैंडल को आपने हाथ लगा लिया या आपने लिफ्ट में कहीं कोई बटन प्रेस कर दिया है तो या किसी सामान को टच कर लिया, तो ऑब्वियसली बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपने हाथ को इमीडिएटली सैनिटाइज़ कीजिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बाहर से कोई भी सामान लेके आ रहे हैं उसको अच्छे से सैनिटाइज़ कीजिए। अगर पैकेट वाला कोई सामान है और ऐसा कोई सामान है जिसे आप नहीं सैनिटाइज़ कर सकते हैं, जैसे वेजिटेबल्स है, तो उसे आप सॉल्ट वाले पानी में, हल्के गुनगुने, बिल्कुल हल्के गुनगुने सॉल्ट वाले पानी में पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ दीजिए, या फिर वॉश, सिंपल पानी से वॉश करके पाँच से दस मिनट धूप में रख दीजिए। बिल्कुल ऐसा मत सोचिए कि सब्जियां मुरझा जाएंगी या फिर ड्राई हो जाएंगी। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उनको सनलाइट मिले, उनको धूप में रखें या फिर सॉल्ट वाले हल्के गुनगुने पानी में रखें, ताकि उनमें अगर कोई वायरस हो तो वो उसी समय मर जाए और स्प्रेड ना हो घर पे। इसके अलावा ध्यान दीजिए कि बच्चे को एक दिन में तीन तरह के फल का कॉम्बिनेशन ज़रूर खिलाइए, जैसे कि बनाना, पाइनएप्पल और ऑरेंज हो गया, या कोई भी अदर तीन फ्रूट्स आप ले सकते हैं। तो एक दिन में बच्चे को तीन से चार फ्रूट्स ज़रूर खिलाइए, बच्चे के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और आप बच्चे को सनलाइट ज़रूर दिलाइए। हालांकि अभी गर्मी है और बच्चे के लिए धूप बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, बट स्टिल क्योंकि कोरोना वायरस है और धूप इसको किल करती है, विटामिन डी इस टाइम पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप बच्चे को एक दिन में एक बार दस से पंद्रह मिनट के लिए सनलाइट ज़रूर दिलाइए, बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और आप खुद भी सनलाइट लीजिए, विटामिन डी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और विटामिन डी रिच फ्रूट्स भी खाइए, ये भी अपने खाने में ऐड कीजिए, विटामिन डी रिच फ्रूट्स जो कि इम्यूनिटी को बूस्ट करने में अगेन काफ़ी हेल्प करते हैं। मास्क, यहाँ पे बात करते हैं मास्क की। हम लोग क्या करते थे कि कपड़ों के मास्क पहनना हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया था, बड़ा फैशन सा चल गया था कि जो क्लोथ वाले मास्क हैं वो हम पहन कर घूमें, और उस समय पे ये वायरस थोड़ा सा कंट्रोल में भी आ गया था। बट अभी क्योंकि इसकी सेकेंड वेव आई है और वो बहुत ज़्यादा डेंजरस है, तो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। तो कपड़े वाले मास्क को टाटा बाय बाय कर दीजिए और फिर से अपने सर्जिकल मास्क पे आ जाइए। सबसे बेस्ट मास्क इसके लिए है एन नाइन्टी फाइव। अगर वो मास्क आपके पास नहीं है तो आप जो टेन रुपीज़ वाले सर्जिकल मास्क आते हैं जो कि यूज़ एंड थ्रो होते हैं, आप उन्हें यूज़ कर सकते हैं। और आपको वन टाइम में यूज़ एंड थ्रो नहीं करना, आप उनको यूज़ करके डिटॉल में वॉश करके फिर अगेन रीयूज़ कर सकते हैं। बट ये आप टेन या फिफ्टीन डेज़ तक ही कर सकते हैं, उसके बाद ये मास्क का इफेक्ट जो है कम हो जाता है, तो इस बार बार इस मास्क को रिपीट मत कीजिए। हमारी गवर्नमेंट इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो रही है, हालांकि न्यूज़ में बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं, स्टिल हमारी गवर्नमेंट है इसके लिए काफ़ी कोऑपरेटिव होती जा रही है। सारे हॉस्पिटल्स में वैक्सीनेशन चालू कर दिए गवर्नमेंट ने, और पेशेंट्स को जल्दी से जल्दी रिकवर करके डिस्चार्ज करने की परमिशन भी दी गई है, एक पेशेंट का अच्छे से ध्यान रखा जा रहा है। तो बिल्कुल मत डरिए कि हॉस्पिटल्स में क्या हो रहा है लोगों के साथ में, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। सरकार कोऑपरेटिव है, बट हमें भी प्रिकॉशंस रखने चाहिए। और वैक्सीनेशन बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि हमारे जो ये नेशन है इसके कुछ ऐसी पॉपुलेशन है, कुछ परसेंट जिनका मानना ये है वैक्सीनेशन हमें नहीं लेनी चाहिए, वैक्सीनेशन से कुछ नहीं होता है, एंटीबॉडीज़ नहीं बनते। ये बिल्कुल मिथ है। वैक्सीनेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे आपके एंटीबॉडीज़ बनते हैं आपकी बॉडीज़ में, जो कि इस वायरस के अगेंस्ट लड़ने में आपकी बॉडी को काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। तो वैक्सीनेशन ज़रूर लीजिए। अभी 18 प्लस के लिए भी वैक्सीनेशन आ चुका है नेक्स्ट मंथ से, तो वो मैं भी जाकर लूँगी, आप लोग भी वैक्सीनेशन ज़रूर लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक बात बताती हूँ, अगर वैक्सीनेशन के बाद वन परसेंट आपको कोरोना वायरस हो भी गया तो इसका जो सीवियर केस है वो आप उस केस में नहीं जाएंगे, आप नॉर्मल तरीके से ठीक हो जाएंगे। हो सकता है होम आइसोलेट होकर भी ठीक हो जाए। तो वैक्सीनेशन ज़रूर लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वैक्सीनेशन। ऐसा माना जाता है कि अगर इन्फेंट ब्रेस्ट मिल्क में और अगर मदर को कोरोना वायरस है तो बच्चे को होने के चांसेस हैं। इसके कोई ऐसे फैक्ट्स या कोई स्टडी नहीं आई है, तो स्टिल अगर आपको हो गया है बीइंग अ मदर, तो आप कोशिश कीजिए कि आप अपने बच्चे से एक प्रॉपर डिस्टेंस मेंटेन करें, एटलीस्ट जब तक आपका ये वायरस ठीक नहीं हो जाता है। और अगर बहुत मजबूरी है तो बच्चे के पास जाते समय हाथ सैनिटाइज़ करके और मास्क लगा कर ही जाएं और बच्चे को बॉटल वाला दूध ही दीजिए उस टाइम के लिए जब आप इस वायरस से इफेक्टेड हैं। सैनिटाइज़र के बारे में एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं, बहुत से लोग ये शायद नहीं जानते होंगे कि सैनिटाइज़र ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करने से आपको कैंसर तक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्योंकि हम लोग क्या करते हैं आजकल रेगुलर बेसिस में दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, पचास बार तक सैनिटाइज़र यूज़ कर देते हैं। जैसे कि जो लोग वर्किंग है या मार्केट शॉपिंग्स के लिए जाते हैं उनको पता होगा कि वो जितनी बार किसी चीज़ को टच कर रहे हैं फटाफट से अपने हाथ को सैनिटाइज़ कर देते हैं। जब भी आप कहीं से सामान लाने फटाफट से हाथ को सैनिटाइज़ कर देते हैं। तो इससे क्या होता है, बार बार सैनिटाइज़र आपकी स्किन पे जा रहा है, वो एक तरह का पॉइजन है। अगर आप उसको ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करेंगे तो ऑब्वियसली हर चीज़ के ज़्यादा यूज़ करने पे साइड इफ़ेक्ट ज़रूर मिलते हैं। तो इसी तरह से इस सैनिटाइज़र को ज़्यादा यूज़ करने से कैंसर तक की प्रॉब्लम हो सकती है। तो अवॉइड कीजिए सैनिटाइज़र को ज़्यादा यूज़ करना। जैसे कि आप अगर बाहर से कुछ सामान लेकर आए हैं तो आप क्या कर सकते हैं कि जल्दी से हैंड डिटॉल या किसी और अच्छे हैंड वॉश से वॉश कर लिए, रेदर देन आप सैनिटाइज़र यूज़ कर रहे हैं। तो आप कोशिश कीजिए सैनिटाइज़र मजबूरी में ज़रूर यूज़ कीजिए, पर ज़्यादा यूज़ को अवॉइड करिए। और बच्चों के लिए तो सैनिटाइज़र बिल्कुल पॉइजन का काम करता है, तो बच्चों पे तो सैनिटाइज़र का बिल्कुल इस्तेमाल मत कीजिए, क्योंकि अगर आपने बच्चे के हाथ में सैनिटाइज़र लगा दिया, बच्चों की आदत होती है हाथ मुंह में डालने की, अगर गलती से बच्चे ने वो हाथ मुंह में डाल लिया तो धीरे धीरे सैनिटाइज़र बच्चे की बॉडी में जाएगा और इसके बहुत हार्मफुल इफेक्ट हमें दिख सकते हैं। ये जो सेकेंड वेव है वायरस की, इसमें बच्चों में एक सिम्टोमेटिक वायरस भी हो रहा है। इसमें क्या होता है कि अगर मान लो बच्चा बाहर गया और उसे इस वायरस ने कैच कर लिया तो बच्चे में इसके कोई सिम्टम नहीं दिखाई देते, बट उससे क्या होगा कि बच्चा तो इससे रिकवर कर लेगा विद टाइम, पर ये वायरस वो घर के अदर मेंबर्स को दे देगा। और इसमें सबसे ज़्यादा डेंजरस है अगर कोई एक एज ग्रुप के लोग हैं, जैसे कि 50 प्लस 60 प्लस, जिनके सीवियर केस के रूप में आगे जाके प्रॉब्लम कर सकता है, तो उन लोगों के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो कोशिश कीजिए कि आप अपने दूर रखें ताकि बच्चे के थ्रू ये और मेंबर्स में ना हो। अगर आपके फैमिली में कुछ एक पर्टिकुलर एज ग्रुप के लोग हैं, जैसे 50-60 प्लस, तो उनको भी कोशिश करें कि बाहर ना भेजें। भले वो आपसे कितनी ज़िद करें कि उन्हें अपने एज ग्रुप के लोगों के साथ बैठना है या वॉक करने जाना है, उनको घर पे एक स्पेस प्रोवाइड करवाइए जहाँ पे आप उन्हें थोड़ा टाइम दें, उन्हें इमोशनली थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग बनाएं, उनसे बात करके उन्हें कुछ टाइम दे के, ताकि उन्हें ज़रूरत ही ना पड़े बाहर जाके किसी अपनी एज ग्रुप के लोगों से बात करने की या फिर वॉक करने की। घर पर ही उन्हें एक पूरा ऐसा टाइम दीजिए कि वो अपना वॉक टॉक सब घर पर करें, इंजॉय करें, बातें करें। तो इस चीज़ का ख़ास ध्यान रखें कि बाहर ना जाने दें किसी को इन सब चीज़ों के लिए, एक्सेप्ट आपकी जो ज़रूरत की रेगुलर बेसिस की चीज़ें परचेज़ करनी है, अगर वर्किंग है वर्क करने के लिए जाना है, उसके अलावा अवॉइड कीजिए बाहर जाना ज़्यादा से ज़्यादा। ये जो नई वेव आई है इसमें कुछ नए सिम्टम्स भी सामने पे आए, जैसे कि पहले हेडेक होता था, खांसी होती थी, ड्राई कफ होता था, थ्रोट पेन होता था, चेस्ट पेन होता था, बट अभी बच्चों में देखा गया है कि इन सब के साथ डायरिया, वॉमिटिंग, हाई फीवर एक साथ देखने को मिलता है। तो कई बार हम लोगों को लगता है कि अगर बच्चे को वॉमिटिंग हो गई या बच्चे को लूज़ मोशन या डायरिया हो गया तो हो सकता है बच्चे ने कुछ गलत खा लिया हो, या बच्चों की टीथिंग का फेस हो, या बच्चे को कोई इन्फेक्शन हो गया हो। हम अवॉइड करते हैं उस टाइम पे बच्चे को डॉक्टर से विजिट कराना। तो प्लीज़ ये गलती मत करिए। अगर बच्चे को ये problem diarrhoea, vomiting and fever की प्रॉब्लम अगर कंटिन्यूसली दो दिन तक बच्चे में सस्टेन कर रही हैं तो आप इमीडिएटली अपने डॉक्टर से बात करिए, क्योंकि ये कोविड के सिम्टम्स हो सकते हैं। और डॉक्टर के पास विज़िट करना तो बिल्कुल अवॉइड कीजिए। कोशिश करिए अपने डॉक्टर को कन्विंस करने की कि वो वीडियो कॉल पे आपसे बात करें, बच्चे की प्रॉब्लम आप डॉक्टर को वीडियो कॉल पे बता सकें और डॉक्टर वहीं से आपको ट्रीटमेंट बता सकें कि अगर बच्चे को आपको एडमिट करने की ज़रूरत है, कुछ सीवियर है, या बच्चे को आप घर पर ही होम आइसोलेट करके और कुछ मेडिकेशन के साथ ट्रीटमेंट दे सकते हैं। और बेटर है इस टाइम पे बच्चों को और सीनियर्स को अगर आप ऑक्सीजन का प्रॉब्लम नहीं है तो होम क्वारंटाइन कर कर ही ट्रीट करें, वो उनके लिए मेंटली और फिजिकली दोनों तरीके से अच्छा रहेगा। कोविड में हाई फीवर के लिए एक सेपरेट मेडिसिन भी प्रिस्क्राइब हो रही है। जैसे कि हम लोग नॉर्मल फीवर के लिए क्या करते थे, पैरासीटामोल लेते थे, बट अभी हाई फीवर की वजह से कुछ अलग मेडिसिन आ रही हैं, तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइए। अगर आपको इस वायरस ने इफेक्ट किया और डॉक्टर आपको कुछ अलग मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर रहे हैं फीवर के लिए, तो ये हो रहा है, मैं उसका नाम आपको प्रिस्क्राइब नहीं करूँगी, जो भी डॉक्टर आपका ट्रीटमेंट करेंगे वो प्रिस्क्राइब करेंगे। मैं ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर दूँगी कि आप बिल्कुल कन्फ्यूज़न में ना आए कि ये हाई फीवर की अलग मेडिकेशन दे रहे हैं तो वो आपके लिए कहीं डेंजरस तो नहीं है। नहीं है, अलग मेडिकेशन आ रही है कोरोना में हाई फीवर। काढ़ा 2019 से ही काढ़ा हम लोगों के सारे चैनल्स पे, यूट्यूब चैनल्स पे, गूगल पे, न्यूज़ में आना शुरू हो गया था। तो आई थिंक आप सबको काढ़े की रेसिपी तो पता होगी। काढ़ा बनाइए, पिए, घर वालों को भी पिलाइए। काढ़ा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गर्मी के दिन है तो रेगुलर बेसिस में नहीं पिलाइए, पर ऑल्टरनेट डेज़ पे या दो तीन दिन के गैप पे काढ़ा ज़रूर दीजिए। काढ़ा ही है जो इम्यूनिटी बूस्ट भी करेगा, कोविड के अगेंस्ट लड़ेगा भी, तो काढ़ा ज़रूर दीजिए। अगर आप चाहते तो मैं काढ़े की रेसिपी आप लोगों के साथ अपनी नेक्स्ट वीडियो में शेयर कर दूँगी। हल्दी वाला दूध, मेरे बहुत से नोन जिन लोगों को कोरोना होकर ठीक हुआ है, उन्होंने मुझे बताया कि हॉस्पिटल में उनको डाइट में हल्दी वाला दूध भी मिलता था। तो हल्दी वाला दूध तो एक बहुत इंपॉर्टेंट है इस प्रॉब्लम से लड़ने के लिए। तो अगर आपके बच्चे छोटे हैं, जैसे कि वन ईयर या टू ईयर के हैं, तो उन्हें भी हल्दी वाला दूध ज़रूर दीजिए। अगेन गर्मी का टाइम है तो ऑल्टरनेट डेज़ पे आप दो तीन दिन के गैप में दे सकते हैं, पर ज़रूर दीजिए, अच्छा रहता है। और अगर आपका बच्चा लेस देन सिक्स मंथ है तो जो मदर बच्चे को अगर मिल्क दे रही है, ब्रेस्ट मिल्क दे रही है, तो वो मदर ये चीज़ें ले सकती है, क्योंकि मदर के मिल्क के थ्रू ये बच्चे को मिल जाए। अगर आप बच्चे को कार में लेकर कहीं बाहर जा रहे हैं, डजेंट मैटर आपकी अपनी कार भी है, तो कार सीट पर आप एक ब्लैंकेट बिछा दीजिए। रेदर देन आप वो ब्लैंकेट बच्चे के ऊपर डाल रहे हैं, आप वो कार सीट पर बिछा दीजिए और उसके बाद उस पर बच्चे को रखिए, तो ये बच्चे के लिए भी अच्छा है और सेफ भी है। और बेटर है अगर आप बच्चे को अपने पास ही रख सकते हैं। अगर मदर है साथ में तो मदर कोशिश करे बच्चे को अपनी ही गोदी में रखे, बच्चे को कहीं भी नीचे ना रखे, वो बच्चे के लिए ज़्यादा सेफर है। मैंने आपको जो भी प्रिकॉशंस बताए हैं इस वीडियो में, उनका खास ध्यान रखिए बच्चों के लिए, इवन बड़ों के लिए भी यही प्रिकॉशन वर्क करेंगे। इन सब प्रिकॉशंस का अच्छे से ध्यान रखिए। आपको इस कोविड से इफ़ेक्ट होने के चांसेस बहुत रेयर होते हैं, यानी हंड्रेड में से टेन परसेंट चांसेस रहते हैं कोविड से आपके इफ़ेक्ट होने के। अगर इन सब प्रिकॉशंस को ध्यान में रख लिया तो आपने कोरोना से खुद को बचा लिया, क्योंकि अब सेकेंड वेव आ ही चुकी है, इंडिया में एंटर कर चुकी है, हो रही है, बहुत सी डेथ्स हो रही हैं, थर्ड वेव आने के भी चांसेस हैं। हम ही हैं जो इसको बचा सकते हैं अपनी कंट्री को और खुद को इससे। तो अपनी सेफ्टी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इन सब बातों का खास ध्यान रखिए। Stay safe, stay home. Thank you.